rabri वाली ice cream, kulfi तीला, पिस्ता वाली kulfi, rabri, सीताफल और दूध भी है बादाम वाला, काजू वाला।
इन्होंने हमारा साथ छोड़ दिया है और ये इसने अपनी खुद की ice cream की कार्ट लगा ली है। प्यारी सी गाड़ी में ये बैठ गई है। देखिए एक बार गाड़ी दिखा दो जरा। Rajasthani ice cream क्या क्या है आपके पास मैडम?
हमारे पास बहुत सारी वैरायटी है, मैं आपको दिखाऊंगी तो आप हैरान हो जाओगे। ये देखो, ये है तीले वाली kulfi और ये है इनकी पिस्ता वाली kulfi और ये है rabri वाली kulfi. आप कौन सी kulfi खाना चाहेंगे? इतना ही नहीं, यहाँ पर ice cream की भी बहुत सारी वैरायटी है, मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पर ice cream की कितनी सारी वैरायटी है। ये है पान वाली ice cream, strawberry ice cream, पिस्ता ice cream, फ्रूट ice cream और ice cream ही नहीं kulfi की भी यहाँ पर बहुत सारी वैरायटी है। तीले वाली kulfi, पिस्ता kulfi, rabri kulfi. ये तो मेरा एक फ्रिज है। राजस्थानी कार्ट पर फ्रिज भी दो हैं। और यहाँ पर है ये दूध, स्पेशल बादाम वाला दूध है ये, और ये है काजू वाला दूध और इसके साथ मिल रही है rabri, लजीज rabri. लेकिन ये कोई ऐसी वैसी rabri नहीं है, ये है राजस्थानी स्पेशल rabri, जिसे राजस्थानी स्पेशल कुल्हड़ में बेचा जाएगा। ये कुल्हड़ दिखने में नॉर्मल कुल्हड़ लग रहा है, लेकिन मैं आपको बता दूं एक्चुअल में ये कुल्हड़ भी राजस्थान से स्पेशल बनकर आया है, इसीलिए इसकी खुशबू भी लाजवाब है। तो इस कुल्हड़ में आपके लिए बना दूं क्या मैं एक rabri है। ये है बादाम शेक और अब मैं इसे सर्व करने वाली हूँ। ये कितने रुपए का एक गिलास देना है भैया?
50 रुपए का।
50 रुपए का बादाम शेक है। देखिए कितना गाढ़ा है ये। तो अब ये वनीला ice cream मैंने इसमें से निकाली है और ये जाने वाली है बादाम शेक में। तो ये बादाम शेक हेल्दी भी है, टेस्टी भी है।
तो ये ice cream का कार्ट जहाँ पर आज मैं ice cream बेच रही हूँ, ये कार्ट है इन सर का। तो सर आप कहाँ से आए हैं? सबसे पहले अपना नाम बताइए।
राजेश कुमार शर्मा जी।
राजेश कुमार शर्मा जी। तो इन्होंने मुझे आज ट्रेंड किया है कि ice cream राजस्थानी कार्ट पर कैसे सेल की जाती है। तो क्या स्पेशल क्या है आपके यहाँ पर?
पहले sitaphal rabri है जी,
sitaphal rabri और
और बादाम सेक है, falooda है, rabri falooda है, अमेरिकन ड्राई फ्रूट falooda है, राजभोग falooda है।
अच्छा falooda में भी इतनी सारी वैरायटी, अरे भाई वाह।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। केसर पिस्ता falooda है, अमेरिकन ड्राई फ्रूट falooda है, पान falooda है।
अच्छा,
हाँ, राजभोग ice cream है, स्ट्रॉबेरी ice cream है, वनीला ice cream है, falooda ice cream है।
और kulfi में कितनी वैरायटी है आपके पास?
kulfi में rabri kulfi है और केसर पिस्ता kulfi है, तीला kulfi है। स्पेशल राज कहने प्योर दूध वाली है।
प्योर दूध वाली है।
हाँ जी, 100 फीट के दूध से बनाते हैं।
अच्छा, और यहाँ पर मैं कुल्हड़ भी देख रही हूँ, तो कुल्हड़ में क्या देते हैं आप? rabri देते हैं या दूध देते हैं?
इसमें sitaphal rabri देते हैं जी।
इसमें सीताफल देते हैं। तो इस कुल्हड़ की कोई स्पेशलिटी है या ये नॉर्मल कुल्हड़ है?
ये नॉर्मल कुल्हड़ है, देसी बनवाए है कुमार से ऑर्डर देके स्पेशल।
ऑर्डर देकर कहाँ से? यहीं करनाल से या राजस्थान से बनकर आए हैं ये कुल्हड़?
नहीं नहीं, राजस्थान से, राजस्थान से बन गए। हाँ जी,
तो ये कुल्हड़ भी राजस्थानी है। मिट्टी की स्मेल बहुत स्ट्रॉन्ग है। तो इसमें सीताफल की rabri आपको सर्व की जाती है। इसके अलावा बादाम दूध है। तो आप क्या खाना चाहेंगे?
एक कर दीजिए sitaphal rabri, क्योंकि नया नाम सुन रहा हूँ मैं, सीताफल की rabri कहीं नहीं, वो भी कुल्हड़ में।
और वो भी कुल्हड़ में राजस्थानी।
और एक कर दीजिए मिल्क मेरा बादाम
बादाम
बादाम या काजू?
शेक, बादाम बादाम बादाम।
बादाम वाला। तो देखो आज मैंने ली है स्पेशल ट्रेनिंग, तो अब मैं राजस्थानी ड्रिंक इनके लिए बनाने वाली हूँ। ये rabri के अंदर गया है सीताफल और
और ये है तुलसी के बीज।
तुलसी के बीज।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ चिया सीड, लेकिन चिया सीड बोले तुलसी के बीज भी बोलते हैं इसको।
ये तो चिया सीड जैसे लग रहे हैं, चिया सीड्स हैं। अच्छा, ये गए चिया सीड्स।
ये जेली,
और ये है जेली
ये गुलकंद।
और ये है गुलकंद, यानी ये rabri गुलकंद है जो गया इसके अंदर। ये है वनीला ice cream जो जा रही है rabri के अंदर। और अब हमारी ये sitaphal rabri तैयार हो चुकी है।
sitaphal rabri मैं पहली बार खा रहा हूँ।
अरे वाह, इसमें सीताफल का पल्प का भी टेस्ट आ रहा है इसमें, सीताफल का वो भी डाला हुआ आपने इसमें।
हाँ जी, वो भी डाला हुआ।
और ये चिया सीड्स हैं,
हाँ जी,
ऊपर से ice cream. Ice cream कौन सी है?
वनीला।
चेरी और जेली भी है।
चेरी और जेली। मैंने बहुत फूड व्लॉग्स किए हैं ice cream के। मैं हूं करनाल में इस वक्त, राजस्थानी kulfi ice cream का जो ये कार्ट है भैया का, उसके पास। यकीन मानिए दोस्तों, मैंने इससे बेस्ट rabri अभी तक नहीं खाई। अगर आप करनाल हैं या इसके आसपास है तो एक बार ये rabri ट्राई करना ज़रूर बनता है। कितने कितने की भैया वो है? यकीन मानिए इससे बेस्ट rabri मैंने अभी तक नहीं खाई, दिल्ली में भी नहीं है दोस्तों। ज़बरदस्त। एक बार यहाँ पर आगे ये सेक्टर 13 कालरा स्वीट्स के सामने खड़े होते हैं भैया, ये ट्राई ज़रूर करनी चाहिए।
13 सेक्टर कालरा मार्केट के पास है ये खूबसूरत सा कार्ट। और आप अगर यहाँ की ice cream खा चुके हैं, यहाँ पे आप आ रहे हैं यहाँ पर ice cream खाने, तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye.